Hello friends, welcome back to my channel the way of life with Pooja. आज की वीडियो है बहुत ही खास। आज मैं बताऊँगी कि अपनी किचन और अपने घर के छोटे छोटे फैले हुए सामान को कैसे मैनेज करें। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमारे सामने मल्टीपर्पज़ मल्टी पॉकेट वाला एक फैब्रिक का ऑर्गेनाइजर रखा हुआ है, जिसको मैंने घर पे ही बनाया था। फ्रेंड्स, हमारे घरों में इतना छोटा छोटा सामान पड़ा रहता है जिसको रखने की कई बार हमें जगह नहीं मिलती है, तो इस तरह के पॉकेट्स का यूज़ करके हम अपने सामान को अरेंज कर सकते हैं। इसको स्टिच करने के टाइम पे मैंने छोटी छोटी चीज़ों के लिए अलग सेक्शन बनाए हैं और बड़ी बड़ी चीज़ों को रखने के लिए अलग सेक्शन बनाए हैं। मैंने मॉर्निंग रूटीन में यूज़ करने वाली सारी चीज़ों को इसी ऑर्गेनाइज़र में अरेंज करके रखा है ताकि सबको इधर उधर ना भागना पड़े। आप देख ही रहे होंगे मैंने अपने सारे सामान को इसी ऑर्गेनाइज़र में ऊपर से नीचे तक पूरा अच्छे से सेटअप किया है। इस ऑर्गेनाइज़र को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्रेंड्स। आप अपने घर में भी इस तरह के ऑर्गेनाइज़र को बना के अपने सामान को अच्छे से अरेंज कर सकते हैं। आपका सामान मिसप्लेस नहीं होगा, आपका सामान जल्दी मिल जाएगा। और जहाँ छोटे छोटे बच्चे होते हैं वहाँ पे इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बहुत ही ज़्यादा काम के होते हैं। और फ्रेंड्स, इसको इंस्टॉल करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बस इसके लिए हमें दो चाहिए हैं सेफ्टी पिन। मैंने इसको इंस्टॉल किया है अपनी विंडो पे। आप भी इसको कहीं पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं, बाथरूम में या फिर बास बेसिन के पास में। मैंने इस ऑर्गेनाइज़र को अपनी बास बेसिन के पास लगाया है ताकि हमको अपनी छोटी मोटी डेली नीड्स की चीज़ें इजीली मिल जाएं। मैंने इसको विंडो पे लगाने के लिए यूज़ किया है दो सेफ्टी पिन का, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। मैंने दोनों साइड में सेफ्टी पिन का यूज़ करके इसको इंस्टॉल कर दिया है। जैसे कि आपको देख के पता चल रहा होगा कि मैंने इसको कहाँ पे लगाया है। मेरी बास बेसिन पास में ही है और मेरा डेली नीड का सामान भी बिल्कुल पास में ही है। मेरे बच्चे भी इजीली वहाँ से ले सकते हैं सामान। मैंने इस ऑर्गेनाइज़र को ज़्यादा हाइट पे नहीं लगाया है, मेरे बच्चे वहाँ पे इजीली पहुँच जाते हैं। नॉर्मली ये कर्टन ऐसे ही बंद रहते हैं, ये जब ही खुलती है जब हमें ऑर्गेनाइज़र में से कुछ अपना सामान लेना होता है। और फ्रेंड्स, ऐसा ही एक ऑर्गेनाइज़र और मैंने बनाया हुआ है, इसका यूज़ मैं करती हूँ अपने वार्डरोब में। इसको भी मैंने सेम उसी तरीके से बनाया है जैसे मैंने पहले वाला ऑर्गेनाइज़र बनाया था। इस ऑर्गेनाइज़र में मैं हैंगर लगाऊंगी और उसको करूंगी सेफ्टी पिन से सेफ। फ्रेंड्स, सेफ्टी पिन ने हमारी लाइफ को बहुत ही ज़्यादा इजी कर दिया है। हर छोटी मोटी चीज़ों में हम सेफ्टी पिन का यूज़ करते हैं और अपनी लाइफ को इजी बनाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने हैंगर को अपने ऑर्गेनाइज़र से अटैच कर दिया है।
इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बना के आप अपनी कवर्ड में लगाइए और अपनी लाइफ को इजी बनाइए। हमारी बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पेपर होते हैं, कुछ पैसे होते हैं, इन सब चीज़ों को आप अपनी कवर्ड में इस तरह के ऑर्गेनाइज़र लगा के उसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। मैंने तो इस तरह के बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र बना के अपने घर में लगा के रखे हुए हैं, इससे मेरा सामान अच्छे से मैनेज हो जाता है। फ्रेंड्स, आप भी इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बना के आप अपनी लाइफ को इजी बना सकते हैं। इसको बनाना जितना आसान है उतना ही लगाना भी है। आप देख पा रहे होंगे मैंने अपनी कवर्ड में इसको किस तरह से अरेंज किया है। ठीक इसी तरीके का एक ऑर्गेनाइज़र और मैंने बनाया है। इसमें मैंने रखा है कुछ स्टेशनरी का सामान। ज़्यादातर हम लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि हमारा सारा सामान स्टेशनरी का इधर उधर बिखरा रहता है। इस तरह से एक ऑर्गेनाइज़र बना के आप अपने घर में कहीं पे भी लगा के अच्छे से अरेंज कर सकते हैं सारा स्टेशनरी का सामान। इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें रखने के लिए इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बहुत ज़्यादा काम के होते हैं। आप भी इस तरीके की चीज़ों को अपने घर में बना के अपने सामान को अरेंज कर सकते हैं। इस तरह से अगर हम अपना सामान अरेंज करके रखते हैं तो टाइम भी सेव होता है और हमें चीज़ें भी इजीली मिल जाती हैं। और इसमें हैंगर लगा होने की वजह से आप कहीं पे भी लगा सकते हैं, अपनी कवर्ड में लगा सकते हैं, बच्चों की अलमीरा में लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स, एक ऑर्गेनाइज़र मैंने और बनाया हुआ है जिसका यूज़ मैं करती हूँ अपनी किचन में। इस ऑर्गेनाइज़र में मैं रखती हूँ wooden non stick cooking spoon, deep ladle, whisker, ladle, turner, cooking spoon और सर्विंग स्पून और भी बहुत सारी चीज़ें। फ्रेंड्स, कुकिंग करने के टाइम पे ये सारी चीज़ें मेरे सामने रहती हैं, जिससे मुझे जिस भी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो चीज़ मुझे इजीली मिल जाती है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं, आपके सामने पड़े हुए हैं चार वायर जिनको मैंने एस का शेप दिया है। आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि ये छोटा सा वायर आपकी लाइफ में कितना ज़्यादा यूज़फुल है। इस तरह के स्ट्रॉन्ग वायर मार्केट में भी मिलते हैं। मैंने इसको निकाला है अपने लास्ट ईयर के कैलेंडर में से। इसको निकालना बहुत ही ज़्यादा इजी है। एक कैलेंडर के वायर से आप तीन एस बना सकते हैं। मैंने इस वायर को कट कर लिया है और अब मैं दिखा रही हूँ कि मैंने इसको कैसे बनाया है। मैंने लिया है एक प्लायर। प्लायर की हेल्प से मैं इसको मोड़ के एस का शेप दे रही हूँ। फ्रेंड्स, वायर मोड़ने के टाइम पे थोड़ा आप ध्यान रखिए, कहीं आपके हाथ में चोट ना लग जाए। आज आप देखेंगे कि इस तरह के वायर को कट करके एस बना के मैं कितने सारे अपने घर के कामों में यूज़ करती हूँ। जिस तरह से मैंने बनाया है इस तरह से आप भी इसको बना सकते हैं।
आप देख रहे हैं कि सामने आपके एक चॉपिंग बोर्ड लगा हुआ है। इस चॉपिंग बोर्ड को मैंने लगाया है इसी तरह के वायर को कट करके एस वाला शेप दे के। फ्रेंड्स, किचन में हमारे पास इतना सारा सामान होता है जिसको मैनेज करना बड़ा मुश्किल होता है। इस तरह से आप अपने सामान को मैनेज कर सकते हैं। इस तरह के हुक्स को आप किचन में लगा के अपनी लाइफ स्टाइल को बदल सकते हैं। अपने ladle, serving spoon, cooking spoon, whisker वगैरह को अरेंज करके रख सकते हैं। सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पर मिल जाएँगी और देखने में भी अच्छी लग रही हैं। फ्रेंड्स, मैं तो सिर्फ आपको एक आइडिया दे रही हूँ कि आप इन हुक्स को कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के हुक्स पे आप अपनी किचन के टॉवल को भी लगा सकते हैं ताकि आपको इधर उधर ढूँढने की ज़रूरत ना पड़े। और भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं इस तरह के हुक्स यूज़ करके अपनी किचन में। एक आइडिया मैं आपको और दे रही हूँ। मेरे पास थे बास्केट के सेट, तो एक बड़ा वाला बास्केट मैंने एस वाले हुक्स की हेल्प से मैंने अपनी विंडो पे लगाया है। इसमें मैं अपनी किचन का बहुत सारा इम्पोर्टेंट सामान रख लेती हूँ और मेरी जगह भी बचती है। आप देख पा रहे होंगे कि मैंने अपनी इस बास्केट को किस तरह से अरेंज किया है। फ्रेंड्स, पहले मैं ये बास्केट को नीचे स्लैब पे ही रखती थी। अभी बास्केट वाली जगह खाली रहती है, उस जगह पे मैं और अपना ज़रूरी सामान रख लेती हूँ। अभी किचन की स्लैब काफ़ी खाली खाली लगती है और साफ़ दिखती है। फ्रेंड्स, आप भी अपनी किचन को इसी तरह से मैनेज कर सकते हैं ताकि आपकी किचन में थोड़ा स्पेस हो जाए। मेरी किचन तो देखने में भी बहुत खूबसूरत लगती है क्योंकि मैंने इसको अच्छे से मैनेज किया हुआ है। एक एक सामान मैंने तरीके से लगाया हुआ है। इस तरह के हुक्स का और आप कैसे यूज़ कर सकते हैं ये आप देख रहे हैं। मैंने अपने कप्स को इन हुक्स पे लगाया हुआ है। फ्रेंड्स, शहरों में आजकल इतनी छोटी छोटी किचन होते हैं, जगह नहीं होती है कि हम अपना सामान कैसे अरेंज करें। तो आप इस तरह के छोटे छोटे टिप्स अपना के अपने सामान को अच्छे से अरेंज कर सकते हैं। अगला एक और आइडिया आपके बहुत ही काम का है। मैंने अभी आपको अपनी किचन में दिखाया था कि बास्केट को मैंने कैसे लगाया है। उसी बास्केट के साथ ये दोनों बास्केट भी साथ में आई थी। फ्रेंड्स, ये वाली बास्केट थोड़ी छोटी है तो इनको भी मैंने उसी तरह से लगाया है जैसे मैंने किचन में लगाया था। आप देख पा रहे होंगे। इन दोनों बास्केट को मैंने बेडरूम में लगाया है और अपना छोटा मोटा कॉस्मेटिक का सामान उसमें रखा है। तो देखा आपने, एक छोटा सा वायर हमारी लाइफ में क्या कमाल करता है, हमारी चीज़ों को कितने अच्छे से मैनेज करने में हेल्प करता है। I hope आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको ये मेरे टिप्स पसंद आए होंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you for watching my video.